Ready, sound, take seven, action.
Rahul ji देश की जनता को कहना चाहते हैं, मैं तुम्हारी देहरी का दीप हूं, दिनमान हूं, घोरतम से मानवीय संग्राम का प्रतिमान हूं, उम्र भर लड़ता रहा हूं, मुंह की कभी खाई नहीं, दीनता और दम्भ से रिश्ता कभी पाला नहीं, आप लोगों का आदेश उन्होंने आज तक टाला नहीं। आपने प्रतिपक्षी होने के नाते उनको दायित्व दिया है कि जनता के भ्रष्टाचार को, जनता की अनीतियों को उजागर करें। कुछ नाम बोलना भूल गए मेरे काबिल वकील, इन्होंने हेमंतो बिस्वा शर्मा का नाम नहीं बोला जिन पर प्यार उमड़ आया था मोदी जी को। 2015 में असम में जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस लेते हैं, लुई बर्जर केस का आरोपी भीषणतम भ्रष्टाचार में डूबा हुआ, अगले महीने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लेता है, आज असम का मुख्यमंत्री बनकर बैठा हुआ है। भाग
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
मुकुल भाग, पश्चिम बंगाल जाते हैं, सीबीआई आ रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसको भारतीय जनता पार्टी में शामिल करा लेते हैं। भावना गवली महाराष्ट्र में जाते हैं, उसके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। यामिनी जाधव, यशवंत जाधव उसके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि सीबीआई ईडी आ रही है, अपने आप को बचा कर रखना। हसन मुशरिफ तीन तीन छापे मारती ईडी उसके यहां, भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाता है, सारे पाप धुल जाते हैं। अजीत पवार जिसको देश के प्रधानमंत्री कहते हैं, भीषणतम भ्रष्टाचार में डूबा हुआ सत्तर हजार करोड़ रुपए का आरोपी, ईडी उसके खिलाफ एक प्रेस रिलीज जारी करती है कि सुनेत्रा पवार, अजीत पवार दोनों बैंक के स्कैम में शामिल है, भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते हैं, ईडी चार्जशीट फाइल करती, दोनों के नाम हटा देती है। तो
तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म हया है?
तो भीषणतम भ्रष्टाचार में डूबे हुए लोग हैं, भारतीय जनता पार्टी उनको गले लगाती, अपनी पार्टी में ले लेती। क्या आरोप है Rahul Gandhi जी पे? Rahul Gandhi जी के खिलाफ क्यों प्रतिशोध की आग में जल रहे हैं? क्योंकि Rahul Gandhi जी ने कहा है कि इस चक्रव्यूह में, इस देश के पेपर लीक में युवाओं को फंसाया जा रहा है, बेरोजगारी के आकंठ पाप में भारतीय जनता पार्टी युवाओं को धकेल रही है। भारतीय जनता पार्टी ने अग्निवीर नाम का बदनुमा दाग इस देश पर लगाने की कोशिश की है। भारतीय जनता पार्टी ने संसाधनों की लूट एनसीएलटी के स्कैम में की, पांच लाख अड़तीस हजार करोड़ रुपए, दस दस हजार करोड़ रुपए की कंपनी को तीन तीन सौ करोड़ रुपए में सेटल कर रहे हैं। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर कहते हैं कि इस देश में नेक्सस बना लिया पांच बड़ी कंपनियों ने, इसीलिए एक प्रतिशत लोगों के पास चालीस प्रतिशत संसाधन चले गए। और
यही नहीं, अभी और सुनिए।
Rahul Gandhi जी उनके खिलाफ दृढ़ता से लड़ रहे हैं। जैसे भगवान श्री कृष्ण दुर्योधन के पास गए थे शांति का प्रस्ताव देकर, पांच प्रस्ताव, Rahul Gandhi जी ने भी कहा है कि समर्थन मूल्य का कानून बना दीजिए।
हाँ।
Rahul Gandhi जी ने कहा अग्निवीर को समाप्त कर दीजिए। Rahul Gandhi जी ने कहा है पेपर लीक से मुक्ति दीजिए। श्री कृष्ण ने कहा था कि दे दो मुझको पांच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम।
हाँ।
दुर्योधन वो भी दे ना सका, आशीष समाज का ले ना सका।
ठीक।
जब नाश मनुष्य पर छाता है तो पहले विवेक मर जाता है। इनका विवेक
अच्छा ये तो बता,
Rahul Gandhi के लिए कह रहे हैं।
मर गया है, ये प्रतिपक्षी दल के लोगों को जेल में डालना चाहिए।
ईडी में ईडी में उनके कौन से सूत्र बन गए हैं?
Rahul Gandhi
वाह बेटा,
लगता है तुम गू खा के ही मानोगे।
जी ने आज तक कोई असत्य कथन नहीं कहा। जो आपने केजरीवाल का जिक्र किया वही हुआ जो केजरीवाल जी ने
ठीक है, वही हुआ जो पर है गौरव जी, याद रखिएगा।
बेल पे बाहर बोला है, मैंने बेल पे बाहर
नहीं, आप चोर चोरी सब बोल रहे हैं,
बाहर बोला है। तीन भ्रष्टाचार के आरोप पे तीन गांधी परिवार के सदस्य बाहर है बेल पे, क्या गलत है बताइए।
देखिए, चोर
अभी बताता है भाई, अभी बताता है, अभी तो किया ना, अभी बताता है।
मचाए शोर, बहुत जरूरी है इस बात का जवाब देना। आजादी के क्रांति का इतिहास है नेशनल हेराल्ड। बर्तानिया हुकूमत के खिलाफ पंडित नेहरू ने मुखरता से आवाज बुलंद करने के लिए वो अखबार निकाला था। उस अखबार के कर्मचारियों का पैसा बकाया था, उस पैसे को चुकाने के लिए Congress पार्टी ने अपने पास से वो पैसा दिया। क्या आरोप था इनका? नेशनल हेराल्ड सेक्शन 25 की कंपनी नॉट फॉर प्रॉफिट, अर्थात कोई बेईमानी नहीं कर सके, ये Rahul Gandhi ने उस पर ताला लगा दिया। मैं पूछना चाहता हूं क्या हुआ उस मुकदमे का जिसपे तुमने फंसाने की कोशिश की थी? 2015 में नेशनल हेराल्ड में क्लोजर फाइल कर दिया ईडी ने, उस ईडी के डायरेक्टर को इन्होंने हटा दिया। आज पूछना चाहता हूं, जाइए ट्रायल कोर्ट के विशाल शेखर जो जज हैं वो कह रहे हैं कि तारीख पर तारीख लेते हो, लेकिन प्रोसिक्यूशन एविडेंस पर लगाए।
लेकिन ये भी तो एक सच्चाई है ना अभय जी कि सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई कर
बीच में ना बोल
पर रोक लगाने से इनकार कर दिया।
अंजना जी, क्या लिखा है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने?
क्या लिखा है
उसमें? अरे उसमें लिखा है कि ट्रायल, देखिए जब ट्रायल पर आ जाता है केस तब अधिकतर मामलों में सुप्रीम कोर्ट ने यह लिखा है कि ट्रायल कोर्ट उसका फैसला करे। और ट्रायल कोर्ट का जज क्या कह रहा है ये लोगों को सुनना चाहिए। आज 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 उच्च न्यायालय से स्टे लेकर रखा है इन्होंने, क्योंकि एविडेंस नहीं है। एक बार उसमें क्लोजर फाइल हो गया, सारे विपक्षी दलों को ऐसे ही फंसाते। संजय राउत के केस में अदालत ने कहा कि इरादतन फंसाने की उनको कोशिश की गई। क्या हुआ हेमंत सोरेन के केस में? जमीन उनके नाम नहीं है। केजरीवाल के मुकदमे, हर एक मुकदमे में सिर्फ प्रतिपक्षी दल के लोगों को फंसाने की ये लोग कोशिश करते हैं।
तुम चुल्लू भर पानी में जाके डूब के मर जाओ।
अब याद परिवारवाद आया। अनुराग ठाकुर के पिताजी कौन थे?
की
अभी आपसे देखो, आपके बीच में नहीं बोला, अभी चुप रहिए, अभी आपके बीच में नहीं बोला चुप रहिए।
परिवारवाद की है। धर्मेंद्र यादव, डिम्पल यादव, यादव, शिवपाल यादव, चौपाल यादव, नगरपाल यादव, न जाने कितने कितने हैं।
तो ठाकुर का अनुराग ठाकुर के पिताजी चीफ मिनिस्टर थे, शर्म नहीं आती है तुमको?
पूरा का पूरा
अनुराग ठाकुर के पिताजी चुप रहिए, आपके बीच में नहीं बोला।
कर रहे हो यार?
अनुराग ठाकुर के पिताजी कौन थे? चीफ मिनिस्टर थे। चीफ मिनिस्टर का बेटा कैबिनेट मंत्री बन सकता है, एमपी बन सकता है, तो उसमें आपके मुंह में दही जम जाता है।
तो
आपके बीच में नहीं बोला अंजना जी, बदतमीज आदमी को चुप कराइए।
भाई
Satyaprakash ji please sir.
Anurag Thakur पहले युवा मोर्चा के अध्यक्ष थे।
बीच में नहीं बोला।
सत्यप्रकाश जी प्लीज,
चलिए ठीक,
आपके बीच में नहीं बोला था।
बोलिए।
मैंने कहा जब आप परिवारवाद की बात करते हो तो सोच लिया करो, बगल में भी ताक झांक कर लिया करो। उनके पिताजी भी एमपी थे, जो बगल में खड़े प्रवक्ता जी बड़ी तेजी तेजी से बोल रहे हैं। परिवारवाद बोलने के पहले सोच लिया करो, पूरी सिंधिया फैमिली आप अपनी पार्टी में लेके आ गए हो। हमें परिवारवाद की आप पाठ पढ़ाने आए हो, आप शर्म आनी चाहिए आपको।
सवाल यह है, सवाल यह है कि जब इतनी देर से ये बात कर रहे हैं, इन्होंने भी बात की, वो भी लंबी लंबी, मोदी जी ने तूफान मचा दिया, इतना तूफान मचा दिया, इतना तूफान मचा दिया कि पेपर लीक हो गया, इतना तूफान मचा दिया मोदी जी ने, इतना तूफान मचाया, इतना तूफान मचाया कि कोविड में हमारे अपने लोग हमसे बिछड़ गए। यह तूफान है आपका, यहां हल्ला मचा रहे हो बैठ के, लोग यहां आत्महत्या कर गए किसान, आपने ऐसा कानून पास किया था, कितने किसान आत्महत्या करके गए आप बता दीजिएगा, ये आपने कानून पास किया था। बच्चों के बारे में बोलने की हिम्मत आपकी नहीं हो रही है, अपना गुणगान कर रहे हो, बच्चों के बारे में बता देते कि बच्चों के लिए आपने क्या किया है। पार्टी का, हमारी पार्टी ने यह कर दिया, हमारी पार्टी तीसरी बार सत्ता में आ गई, हमारी पार्टी ने यह किया, ये बताते आपकी पार्टी ने बच्चों के लिए क्या किया।
तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म हया है?
क्या किया बच्चों के लिए? मरने को छोड़ दिया, कहीं पानी में डूब के मर जाएंगे, कभी वो बेरोजगारी में आत्महत्या कर लेंगे, कहीं पर्चा लीक हो जाएगा तो अपने पापा से जाके क्या बोलेंगे, क्या कहेंगे अपने पापा से कि पापा फिर पैसा दे दीजिए पापा, पर्चा लीक हो गया।
अब उत्तर दे दूं, टोका भी नहीं मैंने बीच में।
शर्म नहीं आती आपको? हमारा तो दिल रोने लगता है, क्योंकि मुझे पता है कि पैसा मांगना कितनी तकलीफ होती है अपने बाप से।
ओहो ओहो अच्छा ओहो हो हो ओहो हो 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 हो
जाके पैसे मांगोगे ना आप जब महीने में, क्योंकि तुम्हें पता नहीं एमपी के बेटे हो, तुम्हें कैसे पता चलेगा हो करोगे, तुम्हें दर्द कैसे पता चलेगा गरीब बच्चे का दर्द का? शर्म नहीं आती है, बेशर्म लोग हैं, ओहो कर रहे हैं।
हाँ चलिए मैं बताता हूं,
बताइए, एक सांसद का बेटे को दर्द नहीं हो सकता है? दो लाख रुपए कम से कम कंपटीशन की तैयारी करने में लगते हैं। जब आप पैसे मांगने जाते हो अपने पिताजी से कि कहते हो पिताजी दोबारा से पैसे दे दो, तो खेती बेचता है या अपनी मां उसका गहना बेचती है। ये ओहो कर रहे हैं, ये वैसे ऐसे लोग हैं, सोचो आप, ये ओहो करते।
चलिए अब उत्तर दे दूं, अब तो
जनता माफ नहीं करेगी।
दे दूं।
इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आप वो लोग हैं जो बच्चों का दर्द नहीं समझते, उसमें ओहो दिखाई देता है। अब ऐसे बेशर्म लोगों के साथ डिबेट करने मुझे शर्म आती है जो गरीबी को ओहो कर रहे हैं।
ओहो हो ओहो कौन कर रहा है?
सोचो आप, ओहो कर रहे हैं, बताओ आप, ओहो कर रहे हैं, शर्म नहीं आती है।
ओहो चलिए अब उत्तर दे दूं,
ये लंबी तारीफ अपने
अच्छा ठीक है,
अब अंजना जी उत्तर दे दूं।
नहीं नहीं, ये भारतीय जनता पार्टी की तारीफ करेंगे।
Rahul Gandhi के रेड पर वापस आ जाते हैं, इस पर जवाब
एक सेकंड, एक सेकंड,
उनको पता नहीं है ना टॉपिक, टॉपिक पे
लूंगी। आपको भी लग रहा है कि रेड हो रहा है, विपक्ष हमला कर रहा है?
अभी तो यही चिल्ला रहे थे भ्रष्टाचार, अब
तैयारी नहीं है आज।
बोलने दीजिए, मुझसे बात कीजिए ना, मुझसे बात मत कीजिए, मुझसे बात कीजिए ना, मुझसे बात कर लीजिए।
तो आप पोल खोल दी तो टॉपिक पे बच्चे टॉपिक नहीं हो सकता क्या? आप टॉपिक नहीं हो सकते क्या? हो सकते कि नहीं? जी
उनको देखकर आप लोग को भिड़ना तो फिर बाहर चले जाइए, दोनों करते रहिए, ठीक है।
जी जी, मैं लड़ नहीं रहा हूं, मैं अपनी बात कह रहा हूं, मैं किसी से नहीं लड़ रहा हूं।
मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि आपको भी लगता है कि Rahul Gandhi जो रेड की बात कर रहे हैं, ऐसी आशंका आपको भी लग रही है कि उनको टारगेट किया जाएगा?
देखिए जब से भारतीय जनता,
चक्रव्यूह वाली स्पीच से Bjp डर गई है।
देखिए Bjp तो वैसे ही डर की जनता ने उनको हरा दिया है, अब वो दूसरों के पैरों पे खड़े हैं, दूसरों के पैरों पे खड़े होकर ऊपर से चिल्ला रहे हैं हम जीत गए जीत गए। सवाल यह है कि ये वो लोग हैं जो विपक्ष पे, सिर्फ विपक्ष के ऊपर में ये कार्रवाई करना जानते हैं। अब देखिए ऐसी अगर आपकी बात को ले लो तो क्या कह रहे हैं इनके मुख्यमंत्री सदन में खड़े होके, बीस पच्चीस चालीस पचास जितने भी लड़के हैं जिन्होंने बदतमीजी की एक, एक बेटी को एक भाई के साथ भाई बहन को उन्होंने उनके साथ बदतमीजी की, उनको सजा मिलनी चाहिए, कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। ये कैसी राजनीति करते हैं खड़े होके? कह रहे हो नहीं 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 नहीं, ऐसी राजनीति करते हैं, नाम ले रहे हैं पवन यादव, नाम ले रहे हैं एक मुस्लिम कौन मोहम्मद का,
ये वीडियो दिखा दीजिएगा जरा, ये वाला वीडियो चला दीजिएगा एक बार, जिस वीडियो की बात हो रही है, जो सरे रहा।
अब उत्तर दे दें अंजना जी, ये तो
लेकिन इनसे पूछिए उसमें गुप्ता भी थे, तिवारी भी थे, उसमें मौर्य भी थे, साहू भी थे, क्यों नहीं उनका नाम लिया? दो ही आदमी का नाम क्यों ले रहे हो आप? जो लड़के जिन्होंने जो किसी भी बद, जो बदतमीज होता है, बदमाश होता है, उसकी कोई जात नहीं होती, क्रिमिनल की कोई जात और धर्म नहीं होता,
ठीक है,
देश संकट में है।
क्रिमिनल क्रिमिनल होता है। तब तो आपने नहीं नहीं जब नहीं मेरी बात सुनिए, बीएचयू की घटना हुई थी तो आपने नाम गिनाया था नहीं?
उत्तर दे, अब उत्तर देते
बीएचयू घटना हुई तो आपने बोला था कि यहाँ बुलेट ट्रेन चलेगी अभिषेक तिवारी के घर पे, आपने नहीं आपने बोला था सक्षम पटेल के यहाँ बुलेट ट्रेन चलेगी, आपने बोला अभिषेक चौहान के यहाँ
आप लोग गिना रहे थे। अब चलिए अंजना जी, ये तो अब आप
पूरा कर
बुलेट ट्रेन चलेगी, तब नहीं बोले आप, क्योंकि आप समाज के अंदर में नफरत की और जात की
जाती करें क्या पूरा वो बोलते रहेंगे, कोई तथ्य दे रहे हैं
जवाब दीजिए गौरव
राजनीति घोलना चाहते हो,
देता हाँ
भाटिया जी, जवाब दीजिए गौरव भाटिया जी, जवाब दीजिए
आप नहीं चाहते यहाँ विकास की बात हो।
अभी
प्लीज।
जो उसी
आएगा, दिल्ली हो
गौरव जी,
समाजवादी पार्टी से,
गई
गौरव जी बंद
सुनो सुनो अब मैं बोल रहा हूं, ये
शांत, बीच में
कीजिए, गौरव जी बंद
वही है समाजवादी पार्टी के जिनके जिनका फोटो दिखा रहे पैर पकड़े लेटे रहते थे कि मुझे डबल एजी बना दो, उन्होंने डबल एजी बना के दिल्ली भेजा, दिल्ली भेजने के बाद आज ये हालत है।
मेरी मेरी बात पूरी नहीं हुई, मैं अपनी बात मैं लीड नहीं कर रहा हूं। अरे क्या सुनो, आप सुनो, इसमें भी उत्तर देता हूं, सुनिए एक मिनट शांत कराइए अंजना जी, आपकी जिम्मेदारी है, आप शांत कराएंगे,
सोचो ऐसे एहसान फरामोश से आप इसकी क्या बात कर सकते हैं बताओ? किस पार्टी में थे बता दीजिए आप, किस पार्टी
Anurag
अगर आप नहीं कराएंगी तो गलत है, उनको शांत कराइए,
में थे पहले बता दीजिए आप। जिनको आज इतनी गालियां दे रहे हैं, जिनके लिए आप शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं, उन्हीं के पैर पकड़ के आज आज यहां तक पहुंचे ना दिल्ली तक।
आप शांत कराइए।
आप उनको
ये ये रुक जा, रुक जा, रुक जा।
सिर्फ याद दिलाया कि इनके पिताजी भी एमपी थे।
पत्थर से मिलेगा, ये याद रखना।
अभय दुबे जी,
अंजना जी देखिए, मैं आग्रह करता हूं कि ऐसी अभद्र भाषा पर कोई आप तालियां मत बजाया करो, मेरा विनम्र
कमाल है। नहीं,
हाँ हाँ,
आग्रह है।
मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं,
अब एक मैं
चौकीदार चोर है में बताया करो।
ऐसे ऐसे बदतमीज लोगों की भाषा पे तालियां मत बजाइए।
मैं आपसे देखिए, उन्होंने उन्होंने कहा कि करोड़ों टीके लगाए देशवासियों को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नहीं थे तब भी दशकों से उनचालीस करोड़ टीके अलग अलग बीमारियों के लिए बच्चों को लगाए जाते थे मुफ्त में, लेकिन किसी ने अपना फोटो चस्पा नहीं कराया। यूके की अदालत में उस टीके लगाने वाली कंपनी ने कहा कि थ्रोम्बोसिस और थ्रोम्बोसाइटोपेनिया से हां उन टीके से मौत होती, लेकिन हमारे देश का स्वास्थ्य मंत्री उसको क्लीन चिट देता है, उसको मेंशन तक नहीं करता। इन्होंने किसानों का प्रश्न खड़ा किया। मेरे अभी जेडीयू के साथी भी कह रहे थे, समर्थन मूल्य के कानून पर मोदी सरकार ने साफ इनकार कर दिया बनाने के लिए। तीन लाख करोड़ रुपए पिछले दस साल में किसानों की छह बड़ी योजना में सरेंडर कर दिए, इन्होंने खर्च नहीं किए। एक लाख पांच हजार करोड़ रुपए मूल बजट में से पिछले पांच सालों में इन्होंने खर्च नहीं किए, सरेंडर कर दिए। किसानों की आमदनी जानकर आप चौंक जाएंगे, सत्तावीस रुपए प्रतिदिन ये एनएसएसओ ने रिपोर्ट दी। इनका धन्ना सेठ सोलह सौ करोड़ रुपए रोज कमाता है और किसानों को उस गर्त में डाल दिया कि सत्तावीस रुपए उसकी आमदनी रह गई। एक
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?
लाख चार हजार किसानों ने इनकी सत्ता की सरपरस्ती में आत्महत्या की है। पचास हजार से अधिक खेत मजदूरों ने आत्महत्या की। प्रधानमंत्री जी, इसका जिम्मेदार कौन है? इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा, मुझे बताइए।
आप एक कोई ऐसा काम बता दीजिए। आपने कहा छह हजार रुपए सालाना किसानों को देते हैं, अरे पच्चीस हजार रुपए हेक्टर उनसे छीन लेते हैं आप। इनके कृषि मंत्री ने कहा, एक मिनट अंजना जी, बहुत महत्वपूर्ण खुलासा है।
ठीक है,
इनके कृषि मंत्री ने एग्रीकल्चर स्टैंडिंग कमेटी में कहा, नरेंद्र तोमर ने, कि सात साल से मोदी जी को चिट्ठी लिख रहा हूं कि कृषि यंत्रों पर, ट्रैक्टर पर, खाद पर, कीटनाशक पर से जीएसटी हटा दीजिए। जो चिट्ठी अभी नितिन गडकरी जी ने लगी लिखी है लाइफ इंश्योरेंस के लिए, वो कह रहे हैं सात साल से मैं कह रहा हूं, वो नहीं हटाए। इस देश में हीरे पर कितना जीएसटी लगता है जानते हैं आप?
ठीक है,
1.5%। और इस देश के ट्रैक्टर पर, खाद पर, कीटनाशक पर 12 से 18% तक जीएसटी वसूलते हैं प्रधानमंत्री जी।
ज्यादातर सब।
तुम चुल्लू भर पानी में जाके डूब के मर जाओ।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।